दोस्तों, cass classes में मैं चंद्रहास एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं। आशा करता हूं कि आप सभी ठीक होंगे। cass classes का पूरा परिवार बेहतरीन तरीके से आने वाले एग्जाम्स की तैयारी कर रहा होगा। तो दोस्तों, आज इस वीडियो के अंदर हम सी एम सिटी, हरियाणा का पेरिस, शू सिटी और राजा कर्ण के नाम पर जो शहर बसाया गया था करनाल, उसकी बात इस वीडियो के अंदर करेंगे। और करनाल से संबंधित जितने भी Haryana gk के क्वेश्चन निकलते हैं करनाल से, वो सभी प्रश्न आज इस वीडियो के अंदर हम करेंगे। आशा करते हैं कि हमारे द्वारा जो पहले वीडियो दी गई है वो आपको पसंद भी आ रही होगी और जितना प्यार और सहयोग आपने पिछली पुरानी वीडियो के ऊपर दिया है उतना प्यार और सहयोग आप लगातार हमारे साथ में बनाकर रखिएगा। आप हमारे चैनल के ऊपर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और शेयर भी करें। हम वीडियो के अंत में या वीडियो के बीच में आपकी एक मिनट भी वेस्ट नहीं करेंगे। हवा हवाई काम बिल्कुल भी नहीं चलेगा। यदि आप हमारे साथ में जुड़ते हैं तो आपको मेहनत करना ही पड़ेगा। ये आपकी एक मजबूरी सी हो जाएगी मेहनत करना, और आप वीडियो देखने के बाद आपको पता लग जाएगा कि हाँ मेहनत करना है या नहीं करना। तो चलिए आज हम करनाल डिस्ट्रिक्ट के बारे में पढ़ेंगे, करनाल डिस्ट्रिक्ट के बारे में समझेंगे। तो हेडिंग डाल लें, करनाल। करनाल जब हरियाणा बना था उसी समय हरियाणा का एक जिला बना था करनाल। करनाल एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ में था। जब हरियाणा बना एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ में, उस समय हरियाणा के अंदर सात जिले हुआ करते थे, जिसमें से एक हरियाणा का पेरिस शू सिटी करनाल भी हुआ करता था। जब हरियाणा बना उस समय सात जिले थे, जिसमें से एक शहर करनाल भी हुआ करता था। करनाल किसके नाम पर बसाया गया है, यह क्वेश्चन एग्जामिनर पूछेगा कि राजा कर्ण के नाम पर कौन सा शहर बसाया गया हरियाणा का, तो आप बताएंगा आप बताएंगे करनाल। आप करनाल बताएंगे। राजा कर्ण के नाम पर बसाया गया शहर कौन सा है, तो करनाल। उसके बाद में आपसे पूछे कि करनाल का पुराना नाम क्या है, तो आप बता देना कर्णलय। कर्णलय करनाल का पुराना नाम है। करनाल का जो पुराना नाम है वो क्या है, तो आप बता देना कर्णलय करनाल का पुराना नाम है। ये करनाल जिसका उपनाम यदि देखा जाए तो धान का कटोरा कहते हैं करनाल को। धान का कटोरा कहते हैं किसको? करनाल को। हरियाणा का पेरिस कहा जाता है। हरियाणा का पेरिस किसे कहा जाता है, तो आप बताएंगे करनाल को। हरियाणा का पहला शहर जो सुव्यवस्थित तरीके से बसाया गया था, जो बेहतरीन तरीके से बसाया गया था, हरियाणा का पहला जो शहर जो सुव्यवस्थित तरीके से बसाया गया था, तो आप बताएंगे कौन सा है? करनाल। और इसी कारण इसे हरियाणा का पेरिस कहते हैं। भारत का पेरिस किसे कहते हैं, तो जयपुर। और हरियाणा का पेरिस किसे कहते हैं? करनाल को। धान का कटोरा, हरियाणा का पेरिस, और इसका उपनाम है शूज सिटी। अब भाई शूज सिटी इसका उपनाम है, तो कौन से शूज की फैक्ट्री यहां है, तो आप बताएंगे लिबर्टी शूज फैक्ट्री करनाल के अंदर है। Liberty shoes factory. Bata shoes factory कहाँ है? बल्लभगढ़ में। और एक्शन की जो शूज फैक्ट्री है, एक्शन की जो स्लीपर की जो कंपनी है, शूज कंपनी है, वो कहाँ है? तो आप बताएंगे बहादुरगढ़ में। बहादुरगढ़ कहाँ है? झज्जर में। और हरियाणा का गेटवे ऑफ हरियाणा के नाम से, हरियाणा का प्रवेश द्वार गेटवे ऑफ हरियाणा के नाम से किसे जाना जाता है? बहादुरगढ़ को जाना जाता है। सीएम सिटी के नाम से किसे जानते हैं? सीएम सिटी के नाम से भी करनाल को जानते हैं, क्योंकि वर्तमान में जो हरियाणा के मुख्यमंत्री हैं मनोहर लाल खट्टर, वर्तमान में जो हरियाणा के मुख्यमंत्री हैं मनोहर लाल खट्टर, वो मनोहर लाल खट्टर करनाल सिटी विधानसभा सीट से विधायक है। करनाल के अंदर विधानसभा की सीटों का जिक्र किया जाए तो विधानसभा की पांच सीटें हैं, जिसमें से एक विधानसभा सीट जिसका नाम है करनाल शहर, और उस करनाल शहर से विधायक है मनोहर लाल खट्टर, और इसी कारण हरियाणा की सीएम सिटी के नाम से जानते हैं किसको? तो आप बता देना करनाल को। उसके बाद में प्यारे साथियों नेक्स्ट क्वेश्चन आएगा, करनाल का क्षेत्रफल कितना है? तो करनाल का यदि एरिया देखा जाए कि करनाल का एरिया कितना है, क्षेत्रफल कितना है, तो आप बताएंगे पच्चीस सौ बीस वर्ग किलोमीटर ये करनाल का क्षेत्रफल है। पच्चीस सौ बीस वर्ग किलोमीटर किसका क्षेत्रफल है? तो आप बताएंगे करनाल का क्षेत्रफल है। उसके बाद में पहला जो क्वेश्चन आता है वो क्वेश्चन बनता है करनाल का, कुणिंद कालीन सिक्के कहां से मिले हैं? आपने एक नाम सुना होगा, आपने एक नाम सुना होगा जिसका नाम है कुणिंदगण। ये नाम आपने बहुत पहले से सुन रखा होगा। कुणिंदगण का संबंध हरियाणा में कौन कौन से स्थान से है? तो आप बताएंगे अंबाला, यमुनानगर और करनाल। अब आपसे पूछ ले कि कुणिंद कालीन सिक्के, कुणिंद का जो कुणिंदों का टाइम पीरियड था वहां उस समय के सिक्के कहां से मिले हैं? तो तीनों ही स्थान से, अंबाला से भी, यमुनानगर से भी, करनाल से भी। भाई मिलेंगे, कंफर्म बात है, अच्छी बात है, अंबाला, करनाल और यमुनानगर से। लेकिन कुणिंद कालीन सिक्के करनाल से भी मिले हैं, यमुनानगर से भी मिले हैं और अंबाला से भी मिले हैं, तो ये चीज भी आपने याद रखनी है। उसके बाद में क्वेश्चन आता है कि करनाल के अंदर एक स्थान पड़ता है तराइन, करनाल के अंदर एक कस्बा पड़ता है तराइन, और उस तराइन के अंदर दो लड़ाइयां लड़ी गई थी। इस तराइन को वर्तमान में किस नाम से जानते हैं? तो आप बताएंगे तरावड़ी के नाम से। तरावड़ी के नाम से वर्तमान में तराइन को जाना जाता है। और जब आप जाएंगे दिल्ली से अंबाला की तरफ, रेलवे स्टेशन आएगा बीच में तरावड़ी, तो ये याद रखिएगा। इस तराइन के अंदर तराइन नामक जगह पड़ती है करनाल में, और इस तराइन के अंदर दो लड़ाइयां लड़ी गई थी ग्यारह सौ इक्यानवे में और ग्यारह सौ बानवे में। सीधा ही एग्जामिनर क्वेश्चन आपसे पूछेगा कि तराइन की पहली लड़ाई कब हुई थी। तराइन की पहली लड़ाई कब हुई थी? तो आप बताएंगे ग्यारह सौ इक्यानवे के अंदर तराइन की पहली लड़ाई हुई थी, और यह लड़ाई पृथ्वीराज चौहान और किसके बीच में हुई थी? तो आप बताएंगे मोहम्मद गोरी के बीच में। तराइन की पहली लड़ाई पृथ्वीराज चौहान और मोहम्मद गोरी के बीच में हुई थी, ये याद रखना आपने।
पहली लड़ाई में कौन जीता था तो आप बताएंगे पृथ्वीराज चौहान। पृथ्वीराज चौहान जिसका दरबारी कवि चंद्रबरदाई था, चंद्रबरदाई जिसका संबंध हिसार से था, हिसार जिसका पुराना नाम हिस्सुयार है, और हिसार जो फिरोज शाह तुगलक ने बसाया था, हिसार जो फिरोज शाह तुगलक ने चौदहवीं शताब्दी में बसाया था, और फिरोज शाह तुगलक ने फतेहाबाद भी बसाया था, और फतेहाबाद जिसको हरियाणा की पिंक सिटी कहते हैं और भारत की पिंक सिटी के नाम से जयपुर को जानते हैं, और जयपुर राजस्थान में है, और राजस्थान हरियाणा के साथ में सबसे लंबी बॉर्डर लाइन बनाता है। हरियाणा के साथ में सबसे लंबी बाउंड्री कौन सा स्टेट बनाता है? राजस्थान बनाता है। सबसे छोटी कौन सी बनाता है? उत्तराखंड। और उत्तराखंड हरियाणा के कौन से जिले के साथ में लगता है? यमुनानगर के साथ में। कौन से जिले के साथ में? यमुनानगर। और यमुनानगर कब बना था तो आप बता देना उन्नीस सौ नवासी के अंदर यमुनानगर बना था। उन्नीस सौ नवासी में दो जोड़ दे उन्नीस सौ इक्यानवे हरियाणा विकास पार्टी बनी थी उन्नीस सौ इक्यानवे में, महम सरकारी चीनी मिल बनी थी उन्नीस सौ इक्यानवे में, और कुरुक्षेत्र आकाशवाणी केंद्र बना था उन्नीस सौ इक्यानवे। और उन्नीस सौ इक्यानवे से आठ सौ साल घटा दे ग्यारह सौ इक्यानवे तराइन की पहली लड़ाई हुई थी पृथ्वीराज चौहान और मोहम्मद गोरी के बीच में। तराइन की पहली लड़ाई में कौन जीता था? पृथ्वीराज चौहान जीता था। उसके बाद में नेक्स्ट आता है तराइन की दूसरी लड़ाई। तराइन की दूसरी लड़ाई का जिक्र करें सेकंड लड़ाई का तो उन्नीस सौ बानवे के अंदर अगले ही साल तराइन की दूसरी लड़ाई होती है उन्नीस सौ बानवे में। लेकिन तराइन की दूसरी लड़ाई किस किस के मध्य हुई थी? पृथ्वीराज चौहान और मोहम्मद गोरी के बीच में तराइन की दूसरी लड़ाई हुई, और इस युद्ध में हार गया पृथ्वीराज चौहान और जीत गया मोहम्मद गोरी। लेकिन तराइन की दूसरी लड़ाई में जैसे ही मोहम्मद गोरी जीतता है, तराइन की दूसरी लड़ाई में जैसे ही मोहम्मद गोरी जीतता है पृथ्वीराज चौहान हारता है, तो हांसी के जाटवा नामक राजपूत ने मोहम्मद गोरी के खिलाफ विद्रोह कर दिया। हांसी के जाटवा नामक राजपूत ने मोहम्मद गोरी के खिलाफ विद्रोह कर दिया, लेकिन मोहम्मद गोरी ने तो छोड़ा नहीं पृथ्वीराज चौहान को, तो हांसी का जाटवा नामक राजपूत कहां से बचेगा? तो हांसी का जाटवा नामक राजपूत भी उस युद्ध में मारा गया। लेकिन तराइन की दूसरी लड़ाई मोहम्मद गोरी ने जब जीत ली थी, पृथ्वीराज चौहान हार गया था, तो उसी समय रेवाड़ी के गवर्नर तेजपाल, रेवाड़ी के गवर्नर तेजपाल ने भी मोहम्मद गोरी के खिलाफ विद्रोह कर दिया था। लेकिन रेवाड़ी के गवर्नर तेजपाल की हत्या कर दी मोहम्मद गोरी के गुलाम कुतुबुद्दीन ऐबक ने। कुतुबुद्दीन ऐबक गुलाम था मोहम्मद गोरी का, और जिसने गुलाम वंश की नींव बारह सौ छह के अंदर रखी थी, और जो गुलाम वंश बारह सौ नब्बे तक चला था। तो तराइन की पहली लड़ाई प्यारे साथियों कब हुई थी? ग्यारह सौ इक्यानवे में। तराइन की दूसरी लड़ाई कब हुई थी? ग्यारह सौ बानवे में। तराइन की पहली लड़ाई ग्यारह सौ इक्यानवे में कौन जीता था? पृथ्वीराज चौहान। और दूसरी लड़ाई में कौन जीता था? तो आप बताएंगे मोहम्मद गोरी जीता था।
तो ये तरावड़ी का किला पूछे आपसे, तराइन तरावड़ी का किला पूछे कि किसने बनवाया था? पृथ्वीराज चौहान ने। गोहाना जो सोनीपत में पड़ता है उसका किला भी किसने बनवाया था? पृथ्वीराज चौहान ने। हांसी जिसका पुराना नाम है आसी, आसीगढ़ का किला भी किसने बनवाया था? पृथ्वीराज चौहान ने। और पृथ्वीराज चौहान की कचहरी या पृथ्वीराज चौहान की अदालत या पृथ्वीराज चौहान की बरादरी कहाँ है? तोशाम में। और तोशाम कहाँ है? भिवानी में। और भिवानी कहाँ है? हरियाणा में। और हरियाणा जब बना था उसी समय करनाल डिस्ट्रिक्ट भी हुआ करता था। बहुत अच्छे भाई, बहुत अच्छे। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, करनाल का युद्ध कब हुआ था? ये क्वेश्चन भी एग्जाम में बहुत बार रिपीट होता है, बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है कि करनाल का युद्ध कब हुआ था। और आशा करता हूं कि इस ये क्वेश्चन आपको पता भी होगा, इस प्रश्न में काफी जानकारी आप सभी को मालूम भी होगा इस प्रश्न से संबंधित। तो करनाल का जो युद्ध हुआ था वो करनाल का युद्ध कब हुआ था, एक बार देखें आप। एग्जामिनर आपसे पूछ रहा है कि करनाल का युद्ध कब हुआ, करनाल का युद्ध कब हुआ था, वो आप बताएंगे सत्रह सौ उनतालीस में करनाल का युद्ध हुआ था। करनाल का युद्ध कब हुआ एग्जामिनर आपसे पूछ रहा है, तो आप बता देना सत्रह सौ उनतालीस के अंदर करनाल का युद्ध हुआ था। यह युद्ध किस किस के मध्य हुआ था? तो बाल किशन और नादिर शाह के मध्य हुआ था। करनाल का युद्ध सत्रह सौ उनतालीस में होता है और किस किस के मध्य होता है, तो आप बताएंगे बाल किशन और किसके मध्य होता है, तो आप बता देना नादिर शाह के मध्य होता है। बाल किशन और किसके मध्य? नादिर शाह। ईरान का नेपोलियन किसे कहा जाता है? ईरान का नेपोलियन किसे कहा जाता है, तो आप बताएंगे नादिर शाह। और भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है? समुद्रगुप्त। और समुद्रगुप्त कालीन सिक्के कहां से मिले हैं? तो मिताथल भिवानी से और जगाधरी यमुनानगर से। मिताथल भिवानी से और जगाधरी यमुनानगर से समुद्रगुप्त कालीन सिक्के मिले हैं। तो भारत का नेपोलियन समुद्रगुप्त और ईरान का नेपोलियन नादिर शाह। नादिर शाह और बाल किशन रेवाड़ी, बाल किशन जिनका संबंध रेवाड़ी से था, उनके मध्य युद्ध हुआ था सत्रह सौ उनतालीस में, जिसे करनाल का युद्ध कहते हैं। लेकिन कई बार एग्जाम में ऐसा हुआ है कि एच एस एस सी वाले ने यह नहीं कहा बाल किशन और नादिर शाह, मोहम्मद शाह रंगीला और नादिर शाह का, क्योंकि इस समय सत्रह सौ उनतालीस में दिल्ली की गद्दी के ऊपर मोहम्मद शाह रंगीला बैठा हुआ था और उस मोहम्मद शाह रंगीला का एक दोस्त हुआ करता था बाल किशन, जिसका संबंध रेवाड़ी से था। यह बाल किशन मोहम्मद शाह रंगीला से पहले लड़ा था, किससे? नादिर शाह से। लेकिन दोनों ही युद्ध में मारे गए थे और ये नादिर शाह कोहिनूर हीरा, मयूर सिंहासन वगैरह लूट कर ले गया था। कोहिनूर हीरा जो गोलकुंडा खान से निकला था, गोलकुंडा खान जो हैदराबाद के पास में, हैदराबाद जो मूसी नदी के ऊपर है, मूसी नदी जो कृष्णा की सहायक है, कृष्णा नदी जो दक्षिण भारत की दूसरी सबसे बड़ी नदी है, जिसकी लंबाई चौदह सौ किलोमीटर है। जिसकी लंबाई कितनी है तो आप बता देना चौदह सौ किलोमीटर। और यमुना नदी जिसकी टोटल लंबाई तेरह सौ छिहत्तर किलोमीटर है। तो करनाल का युद्ध होता है सत्रह सौ उनतालीस में नादिर शाह और मोहम्मद शाह रंगीला के मध्य। और यदि मोहम्मद शाह रंगीला ना आए तो बालकिशन रेवाड़ी के मध्य। याद रखिएगा ये ईरान का नेपोलियन कहते हैं किसको? नादिर शाह को। चलिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन कहते, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं।
गौतम ऋषि का संबंध करनाल के कौन से शहर के पास में है या कौन से गांव में है? तो आप बताएंगे गोदर गांव में। गौतम ऋषि का संबंध कौन से गांव से है? तो आप बताएंगे गोदर गांव से गौतम ऋषि का संबंध है। गोदर गांव जो करनाल के अंदर पड़ता है। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे तरीके से आपने ये याद रखना है। अभिन अभिमन्यु के पुत्र परीक्षित की राजधानी कौन सा शहर था? अभिमन्यु है, उस अभिमन्यु का पुत्र हुआ करता था परीक्षित, और उस परीक्षित की परीक्षित और अभिमन्यु का जो पुत्र था परीक्षित, उसकी राजधानी हरियाणा का कौन सा शहर हुआ करता था? तो आप बताएंगे असंध। अभिमन्यु के पुत्र परीक्षित की राजधानी कौन सी थी? तो आप बता देना असंध, असंध हुआ करती थी। याद रखना बहुत अच्छे तरीके। हरियाणा राज्य में सबसे ज्यादा अमरूद और लहसुन का उत्पादन, अमरूद और लहसुन का उत्पादन कौन से जिले के अंदर होता है? तो आप बताएंगे हरियाणा राज्य में सबसे ज्यादा अमरूद और लहसुन का उत्पादन होता है करनाल के अंदर। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, कैंटोनमेंट चर्च टावर या सेंट जेम्स चर्च टावर, आपने नाम सुना होगा एक हरियाणा के अंदर cantonment, cantonment church tower, cantonment church tower या Saint James, Saint James church tower, Saint James church tower, cantonment church tower या सेंट जेम्स चर्च टावर कहां है? करनाल में। और कब बना था? अठारह सौ छह में। कब बना था भैया? अठारह सौ छह के अंदर करनाल में बना था। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान केंद्र, ये क्वेश्चन आप सभी को मालूम है। राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान केंद्र N D R I, national dairy research institute, N D R I राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान केंद्र कहां है? तो आप बताएंगे राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान केंद्र करनाल में है, जो कब बना था? उन्नीस सौ पचपन में। इससे एक साल पहले ही जन्म हुआ था मनोहर लाल खट्टर का। कहने का मतलब जब एन डी आर आई करनाल बना था उस समय मनोहर लाल खट्टर जी एक साल के हो गए थे। बहुत अच्छे, कोई बात नहीं। तो याद रखना है करनाल जो करनाल के अंदर राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान केंद्र है वो कब बना था? तो आप बता देना उन्नीस सौ पचपन में। उसके बाद में क्वेश्चन आता है कि करनाल असैनिक हवाई अड्डा, करनाल असैनिक हवाई अड्डा कब बना था? करनाल जो है ये असैनिक हवाई अड्डा कब बना था? तो नाइनटीन सिक्सटी सेवन के अंदर करनाल असैनिक हवाई अड्डा बना था। हरियाणा में पहली बार राष्ट्रपति शासन नाइनटीन सिक्सटी सेवन में लगा था। हरियाणा में विधानसभा की सीटें चौवन से बढ़ाकर इक्यासी कब हुई थी? तो आप बताएंगे नाइनटीन सिक्सटी सेवन के अंदर ही चौवन से बढ़ाकर इक्यासी सीटें हुई थी विधानसभा की। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे भाई, बहुत अच्छे। सेंट्रल सोयल रिसर्च इंस्टीट्यूट, केंद्रीय मिट्टी लवणता अनुसंधान केंद्र, केंद्रीय मिट्टी लवणता अनुसंधान केंद्र कहां है? केंद्रीय मिट्टी लवणता अनुसंधान केंद्र करनाल के अंदर है। और केंद्रीय मिट्टी लवणता अनुसंधान केंद्र करनाल के अंदर कब बना था? नाइनटीन सिक्सटी नाइन के अंदर, नाइनटीन सिक्सटी नाइन के अंदर। नील आर्मस्ट्रॉन्ग चंद्रमा के ऊपर पहली बार कब गया था? नाइनटीन सिक्सटी नाइन के अंदर। भारत में पहली बार चौदह बैंकों का नेशनलाइजेशन कब हुआ था? नाइनटीन सिक्सटी नाइन के अंदर। और याद रखिएगा इसरो की स्थापना कब हुई थी? तो आप बताएंगे नाइनटीन सिक्सटी नाइन के अंदर। ISRO Indian Space Research Organisation, जिसकी स्थापना कब हुई थी? नाइनटीन सिक्सटी नाइन में। और पहली बार अर्थशास्त्र के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार कब दिया गया था? नाइनटीन सिक्सटी नाइन के अंदर दिया गया था। बहुत अच्छे भाई, बहुत अच्छे। राष्ट्रीय जो राष्ट्रीय जौ व गेहूं अनुसंधान संस्थान, राष्ट्रीय गेहूं व जौ, राष्ट्रीय गेहूं व जौ, भाई ये जौ एक फसल है, ये हड़प्पा कालीन फसल है। आपने देखा भी होगा कि हरियाणा के फतेहाबाद के अंदर एक हड़प्पा कालीन कस्बा पड़ता है बनावली, और उस बनावली से जौ के साक्ष्य मिले हैं। कहने का मतलब उस समय जौ की फसल होती थी। तो ये याद रखिएगा, जौ हड़प्पा कालीन फसल है। और गेहूं व जौ अनुसंधान केंद्र कहाँ है? करनाल में। और गेहूं व जौ अनुसंधान केंद्र करनाल में कब बना था? तो आप बताएंगे नाइनटीन सेवेंटी एट के अंदर। नाइनटीन सेवेंटी एट के अंदर करनाल के अंदर गेहूं व जौ अनुसंधान केंद्र बना था, बहुत अच्छे तरीके से। उसके बाद में क्वेश्चन आता है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है वो देखें। राष्ट्रीय पशु राष्ट्रीय पशु आनुवांशिकी राष्ट्रीय पशु आनुवांशिकी संस्थान ब्यूरो, राष्ट्रीय पशु आनुवांशिकी संस्थान ब्यूरो कहाँ है? तो करनाल में। और ये कब बना था? तो आप बताएंगे उन्नीस सौ पिचासी के अंदर, नाइनटीन एटी फाइव के अंदर। लेकिन राष्ट्रीय पशु आनुवांशिकी संस्थान ब्यूरो करनाल में है जो उन्नीस सौ पिचासी में बना था। लेकिन दोस्तों आपसे पूछ लेना कि राष्ट्रीय भैंस अनुसंधान संस्थान कहाँ है? तो राष्ट्रीय भैंस अनुसंधान संस्थान है हिसार में, जो कब बना था? उन्नीस सौ पिचासी में। राष्ट्रीय अश्व अनुसंधान घोड़े, राष्ट्रीय अश्व अनुसंधान केंद्र कहाँ है? हिसार में, जो कब बना था? उन्नीस सौ छियासी के अंदर। हरियाणा में ten plus two plus three की नीति कब लागू की गई थी? उन्नीस सौ पिचासी और छियासी के अंदर। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे भाई, बहुत अच्छे। हरियाणा के अंदर पहली एन सी सी अकादमी कहां खोली गई? भाई क्वेश्चन तो बहुत अच्छा है। हरियाणा के अंदर पहली एन सी सी अकादमी कहां खोली गई थी? तो एक बार देखें, हरियाणा के अंदर पहली एन सी सी अकादमी कहां खोली गई? तो आप बताएंगे घरौंडा में। हरियाणा के अंदर पहली एन सी सी अकादमी खोली गई थी कहां? घरौंडा में। घरौंडा कहां है? करनाल में। कब खोली गई थी? दो हज़ार सोलह में। हरियाणा में पहली एन सी सी अकादमी घरौंडा करनाल के अंदर खोली गई थी। वैसे एन सी सी की स्थापना की यदि बात की जाए कब हुआ था? उन्नीस सौ अड़तालीस में। और आपसे एन एस जी पूछे तो आप बता देना उन्नीस सौ चौरासी में। एन एस जी की स्थापना उन्नीस सौ चौरासी के अंदर और एन सी सी की स्थापना उन्नीस सौ अड़तालीस में। लेकिन हरियाणा के अंदर एन सी सी अकादमी पहली खोली थी घरौंडा में, और घरौंडा कहां है? तो आप बताएंगे करनाल में।
इसी घरौंडा के अंदर इजराइल की सहायता से, इजराइल, इसी घरौंडा में इजराइल की सहायता से सब्जी व फूल उत्कृष्टता केंद्र बनाया गया है। हरियाणा के किस स्थान पर सब्जी व फूल उत्कृष्टता केंद्र बनाया गया है? तो आप बताएंगे घरौंडा के अंदर। कहां पर? घरौंडा में। और कौन से देश की सहायता से? तो आप बताएंगे इजराइल की सहायता से। उसके बाद में आपने पिछली क्लास में सोनीपत डिस्ट्रिक्ट के अंदर पढ़ा था, मामा भांजा की दरगाह कहां है? सोनीपत में, जो हिंदू और मुसलमानों की एकता का प्रतीक है। लेकिन मामा भांजा मुगल सराय, मामा भांजा की जो मुगल सराय है वो कहां है? तो आप बताएंगे घरौंडा में। मामा भांजा मुगल सराय कहां है? घरौंडा में। घरौंडा कहां है? करनाल में। उसके बाद में राष्ट्रीय आलू प्रौद्योगिकी सेंटर हरियाणा के किस स्थान के ऊपर है? नीलोखेड़ी में। राष्ट्रीय गन्ना अनुसंधान संस्थान का क्षेत्रीय कार्यालय, राष्ट्रीय गन्ना अनुसंधान केंद्र का क्षेत्रीय कार्यालय कहां है? करनाल में। ऐसा ही है सेम टू सेम जैसे कपास अनुसंधान संस्थान का क्षेत्रीय कार्यालय कहां है? सिरसा में। तो ऐसे ही राष्ट्रीय गन्ना अनुसंधान केंद्र का क्षेत्रीय कार्यालय कहां स्थित है? तो आप बताएंगे करनाल में। बहुत अच्छे। पर्यावरण से संबंधित विशेष अदालत, पर्यावरण से संबंधित विशेष अदालत, पर्यावरण जो है, पर्यावरण से संबंधित अदालत पूछी जाए आपसे या विशेष अदालत पूछी जाए तो आप बताएंगे पर्यावरण से संबंधित जो विशेष अदालत है वो हिसार विशेष अदालत, सॉरी पर्यावरण से संबंधित विशेष अदालत पूछे तो आप बताएंगे करनाल में। करनाल में पर्यावरण से संबंधित विशेष अदालत कहां है? करनाल में। और पर्यावरण से संबंधित अदालत पूछी जाए कि पर्यावरण से संबंधित अदालत कहां है तो आप बताएंगे हिसार एंड फरीदाबाद में। पर्यावरण से संबंधित अदालत पूछी जाए तो आप बताएंगे हिसार एंड फरीदाबाद। पर्यावरण से संबंधित विशेष अदालत पूछी जाए तो आप बता देना करनाल में। हरियाणा का प्रथम डाकघर, हरियाणा का प्रथम डाकघर, डाकघर पासपोर्ट, हरियाणा का प्रथम डाकघर पासपोर्ट ऑफिस कहां खोला गया था? पासपोर्ट सेंटर कहां खोला गया था? तो आप बताएंगे करनाल में। उसके बाद में क्वेश्चन एग्जामिनर आपसे पूछेगा Sakhi one stop centre for women, Haryana का पहला, हरियाणा का पहला Sakhi, Sakhi one stop centre, centre for women, Sakhi one stop centre for women, Haryana का पहला Sakhi one stop centre for women कहां खोला गया? तो आप बताएंगे करनाल के अंदर। हरियाणा का पहला Sakhi one stop centre for women कहां खोला गया तो बच्चे तो आप बता देना करनाल के अंदर। बहुत अच्छे भाई, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। उसके बाद में नाम आता है करनाल से संबंधित यदि बात की जाए तो आदित्य मंदिर, आदित्य मंदिर, आदित्य मंदिर हरियाणा के कौन से जिले के अंदर है? आदित्य मंदिर का जिक्र किया जाए कि आदित्य मंदिर हरियाणा के कौन से जिले के अंदर है, तो आप बताएंगे करनाल के अंदर। उसके बाद में सेकंड क्वेश्चन आएगा करण टेखक, करण टेखक सीता माई मंदिर कहाँ है, तो आप बताएंगे करनाल में। और उसके बाद में क्वेश्चन यदि पूछा जाए कि देवी मंदिर हरियाणा के किस जगह के ऊपर पड़ता है, तो भी आप बताएंगे कहां पर पड़ता है, करनाल में। ठीक है, याद रखना बहुत अच्छे तरीके से, बहुत अच्छे। खरोष्टी लिपि में अंकित अभिलेख कहां से मिला है? एक ऐसा अभिलेख हरियाणा से मिला है जो खरोष्टी लिपि में लिखा हुआ था। कौन सी लिपि में लिखा हुआ था भैया? खरोष्टी। और खरोष्टी लिपि में लिखा गया जो अभिलेख है, खरोष्टी लिपि से लिखित जो अभिलेख है वो हरियाणा के किस स्थान से मिला है, तो आप बताएंगे करनाल से। खरोष्टी लिपि में जो अभिलेख लिखा गया था वो हरियाणा के किस स्थान से मिला है? करनाल से। इस अभिलेख से सरोवर व तालाबों की जानकारी मिलती है। ये जो करनाल से जो अभिलेख मिला है, जो खरोष्टी लिपि में लिखा गया है, यहां से तालाबों व सरोवर की जानकारी मिलती है। ये भी पॉइंट आपने बहुत अच्छे तरीके से याद रखना, बहुत अच्छे तरीके से, ठीक है। हरियाणा राज्य के अंदर सबसे ज्यादा धान, सबसे ज्यादा जो धान है, सबसे ज्यादा चावल है, उसका उत्पादन कहां होता है? करनाल में। और इसी कारण धान का कटोरा किसे कहते हैं, तो आप बताएंगे करनाल को। हरियाणा का पहला सैनिक स्कूल, हरियाणा का पहला जो सैनिक स्कूल है वो कहां खोला गया, तो आप बताएंगे कुंजपुरा में। और कब खोला गया? उन्नीस सौ इकसठ में। हरियाणा का पहला सैनिक स्कूल कहां खोला गया? कुंजपुरा में। कुंजपुरा कहां है? करनाल में। हरियाणा का पहला सैनिक स्कूल कुंजपुरा करनाल के अंदर खोला गया था। यह भी पॉइंट आपने बहुत अच्छे तरीके से याद रखना है। गोवा कुंजपुरा में उन्नीस सौ इकसठ में खुला था। हरियाणा का दूसरा सैनिक स्कूल रेवाड़ी में दो हज़ार आठ में, तीसरा सैनिक स्कूल मातनहेल झज्जर में, चौथा सैनिक स्कूल पंचकुला में, और हरियाणा में एकमात्र महिलाओं के लिए सैनिक स्कूल खुड़ाना गांव महेंद्रगढ़ में प्रस्तावित है। लेकिन प्यारे साथियों, गोवा पुर्तगालियों से स्वतंत्र हुआ था उन्नीस सौ इकसठ में। विश्व का प्रथम व्यक्ति अंतरिक्ष में गया था यूरी गागरिन उन्नीस सौ इकसठ में। और याद रखिएगा, कल्पना चावला का जन्म हुआ था उन्नीस सौ इकसठ में और अर्जुन पुरस्कार की शुरुआत हुई थी उन्नीस सौ इकसठ में। और हरियाणा में पहला सैनिक स्कूल खुला था उन्नीस सौ इकसठ में कुंजपुरा करनाल में। गोवा स्वतंत्र हो गया था पुर्तगालियों से उन्नीस सौ इकसठ में, लेकिन गोवा स्टेट बना है उन्नीस सौ सतासी में, यह भी याद रखना है, ठीक है। उसके बाद में नाम आता है कि यदि आपको ट्रेनिंग करनी है, हरियाणा पुलिस में लगना है और ट्रेनिंग करनी है, तो आपको मधुबन जाना पड़ेगा। मधुबन, और सभी की चाहत है, सभी की इच्छा है कि वो या तो सब इंस्पेक्टर वगैरह, एच सी एस वगैरह में लगकर, सब इंस्पेक्टर में लगकर की भर्ती में लगकर या कांस्टेबल की भर्ती में लगकर वो मधुबन जाए। ये सभी की इच्छा है, सभी की इच्छा है, लेकिन इच्छा उसी की पूरी होगी जो दिन रात मेहनत करता है। मधुबन वहीं जाएगा जो दिन रात मेहनत कर रहा है। और मधुबन जाना है तो आपको बहुत ज्यादा और बेहतरीन तरीके से पढ़ना पड़ेगा, हमारे साथ में जुड़ना पड़ेगा। आप अपने दोस्तों से बोल लो कि वो हमारे साथ में जुड़े, लगातार बने रहें। आप जो मेहनत कर रहे हैं उसके अंदर चार चांद लगा देंगे, आपकी सफलता को कोई नहीं रोक सकता। अब की बार आप किसके साथ में पढ़े हैं, आप कौन से चैनल पर जुड़े हैं, ये बहुत बड़ा मैटर करता है। आप अब की बार CASS Classes के साथ में जुड़े हैं, आप अपने आप में ही एक मतलब दूसरों से अलग समझने लगेंगे। रुको थोड़े दिन, थोड़े दिन का इंतजार करो, आप एकदम जहर जहर फैला दोगे हरियाणा के अंदर। देखें तो ये याद रखिएगा, मधुबन के अंदर एक पुलिस प्रशिक्षण अकादमी है। हरियाणा पुलिस की जो पुलिस प्रशिक्षण अकादमी मधुबन के अंदर है, वो मधुबन पुलिस प्रशिक्षण अकादमी कब बनी थी? मधुबन पुलिस प्रशिक्षण अकादमी बनी थी उन्नीस सौ तिहत्तर के अंदर। मधुबन पुलिस प्रशिक्षण अकादमी कब बनी थी? तो आप सभी साथी बताएंगे, सभी क्रांतिकारी बताएंगे कि उन्नीस सौ तिहत्तर के अंदर मधुबन पुलिस प्रशिक्षण अकादमी बनी थी। मधुबन पुलिस प्रशिक्षण अकादमी उन्नीस सौ तिहत्तर में बनी थी और इसी समय सोनीपत के अंदर मोतीलाल नेहरू स्पोर्ट्स स्कूल राई के अंदर बना था। और इसी समय उन्नीस सौ तिहत्तर चौहत्तर में बनावली की खोज का, खोज का कार्य बनावली की खोज का कार्य रविंद्र सिंह बिष्ट के नेतृत्व में हुआ था, यह भी याद रखना। उसके बाद में देखें पांडु मेला, पांडु मेला हरियाणा में किस स्थान के ऊपर लगता है? तो पांडु मेला लगता है असंध में, असंध में। और अभिमन्यु के पुत्र, अभिमन्यु के पुत्र परीक्षित की राजधानी कौन सा शहर हुआ करता था? असंध करनाल हुआ करता था। उसके बाद में नाम आता है परासर का मेला, परासर का मेला, सिमरन बाबा की समाधि का मेला। सिमरन बाबा वही वाह, जा सिमरन जा, शाहरुख खान नहीं, जा सिमरन जा वाला। तो सिमरन बाबा की समाधि का मेला, परासर का मेला, पांडु मेला कहां पर लगता है? करनाल में। छड़ियों का मेला, छड़ियों का मेला कहां लगता है? तो भी आप बताएंगे छड़ियों का मेला करनाल में। और याद रखिएगा उसके बाद में जो लास्ट मेला आता है वो नाम आता है पंख देवी का मेला। पंख देवी का मेला कहां लगता है? करनाल में। पंख देवी का मेला करनाल में, छड़ियों का मेला, परासर का मेला, सिमरन बाबा की समाधि का मेला और पांडु मेला, ये सभी मेले कहां पर लगते हैं? तो स्टूडेंटों ध्यान रखिएगा करनाल के अंदर। लेकिन हरियाणा का वह गांव जिसे मेलों का गांव कहते हैं, मेलों का गांव हरियाणा के कौन से गांव को कहते हैं? मेलों का गांव, मेलों का गांव किसे कहते हैं? तो आप बताएंगे सालवान गांव को मेलों का गांव कहा जाता है। करनाल डिस्ट्रिक्ट के अंदर एक गांव पड़ता है जिसका नाम है सालवान, और उस सालवान गांव को मेलों का गांव कहते हैं। कौन से गांव को? सालवान गांव। प्रसिद्ध सीतामाई मंदिर है, याद रखिएगा, मोई गांव करनाल के अंदर।
छप्पन एकड़ भूमि में अटल पार्क, छप्पन एकड़ भूमि में अटल पार्क कहां स्थापित किया गया है? तो आप बताएंगे अटल पार्क करनाल में स्थापित किया गया है। छप्पन एकड़ भूमि में अटल पार्क कहां स्थापित किया गया है? करनाल में, याद रखिएगा। एफ एम रेडियो मंत्रा व रेडियो धमाल का प्रसारण केंद्र, एफ एम एफ एम जो होता है ना, आपने सुना होगा, आपने देखा भी होगा, आपने प्रयोग भी किया होगा। एफ एम रेडियो मंत्रा, रेडियो मंत्रा व रेडियो धमाल का प्रसारण केंद्र कौन सा शहर है? एफ एम रेडियो मंत्रा व रेडियो धमाल का प्रसारण केंद्र हरियाणा का कौन सा स्थान है? तो आप बताएंगे करनाल। बहुत अच्छे तरीके से। हरियाणा का सबसे ऊंचा गिरजाघर पूछे, आपसे पूछा जाए कि हरियाणा का सबसे ऊंचा गिरजाघर कौन सा है, तो आप बताएंगे कैंटोनमेंट चर्च टावर। ये कैंटोनमेंट गिरजाघर जो अठारह सौ छह के अंदर बना था, ये सबसे बड़ा गिरजाघर है, सबसे ऊंचा। हरियाणा का प्रथम प्लास्टिक पार्क कहां स्थापित किया गया? हरियाणा के अंदर जो प्रथम प्लास्टिक पार्क है, प्लास्टिक पार्क ये कहां स्थापित किया गया? तो आप बताएंगे हरियाणा का प्रथम प्लास्टिक पार्क करनाल में स्थापित किया गया था। बहुत अच्छे तरीके से ये याद रखना का, बहुत अच्छे तरीके से आपने ये सभी पॉइंट अच्छे तरीके से याद रखना है। बहुत अच्छे तरीके से पढ़ेंगे, एकदम जहर तरीके से, एकदम मस्त तरीके से हम आज करनाल डिस्ट्रिक्ट के बारे में पढ़ेंगे। उसके बाद में नाम आता है शीशगंज गुरुद्वारा। अरे शीशगंज गुरुद्वारा हरियाणा में कहाँ है? ये पूछ रहा है कि हरियाणा के कौन से जगह के ऊपर शीशगंज गुरुद्वारा पड़ता है। शीशगंज गुरुद्वारे का जिक्र करें तो शीशगंज गुरुद्वारा करनाल में पड़ता है, जो नौवें गुरु से संबंधित है। लेकिन एक शीशगंज गुरुद्वारा अंबाला के अंदर भी है, और अंबाला के अंदर जो शीशगंज गुरुद्वारा है वो सिखों के दसवें गुरु से संबंधित है। लेकिन करनाल के अंदर जो शीशगंज गुरुद्वारा है वो सिखों के नौवें गुरु से संबंधित है। तो शीशगंज गुरुद्वारा करनाल में भी है और शीशगंज गुरुद्वारा कहाँ है तो आप बताएंगे <clears throat> अंबाला के अंदर भी है। कलंदर शाह का मकबरा, उसके बाद में नाम आता है हरियाणा के किस जिले में कलंदर शाह का मकबरा या बाबा मीरन शाह का मकबरा। हरियाणा के किस जिले में कलंदर शाह का मकबरा या बाबा मीरन शाह का मकबरा पड़ता है तो आप बताएंगे करनाल में। उसके बाद में नाम आता है पांच पीरों की मजार। पांच पीरों की मजार, ये पांच पीरों की मजार कहां है तो आप बता देना मधुबन में। और मधुबन कहां है तो आप बताएंगे करनाल के अंदर पड़ता है। <clears throat> उसके बाद में नाम आता है हरियाणा के किस स्थान से गौतम ऋषि का संबंध है, तो हमने बताया आपसे गौतम ऋषि का संबंध गोदर से है। गोदर कहां है? करनाल में। हरियाणा के किस स्थान से पराशर ऋषि का संबंध है, तो पराशर ऋषि का संबंध कहां से है तो आप बताएंगे बहलोलपुर करनाल से पराशर ऋषि का संबंध है। हरियाणा का वह पहला सैनिक स्कूल हो गया, हरियाणा ग्रामीण विकास संस्थान, आपने नाम सुना होगा, आपने पढ़ा होगा, नहीं पढ़ा है तो आज पढ़ रहे हैं। हरियाणा ग्रामीण विकास संस्थान राज्य के किस जिले के अंदर है? हरियाणा ग्रामीण विकास संस्थान करनाल के अंदर है। और हरियाणा ग्रामीण विकास संस्थान करनाल में कहां है? <clears throat> तो आप बताएंगे नीलोखेड़ी में। और नीलोखेड़ी के अंदर हरियाणा ग्रामीण विकास संस्थान कब बनी थी? तो आप बताएंगे उन्नीस सौ नब्बे के अंदर। उन्नीस सौ नब्बे के अंदर ही गोरैया पर्यटन स्थल बहादुरगढ़ में बना था। गोरैया पर्यटन स्थल कहाँ है? बहादुरगढ़ में। और बैया पर्यटन स्थल कहाँ है? तो आप बताएंगे भिवानी में। बैया पर्यटन स्थल भिवानी में और गोरैया पर्यटन स्थल कहाँ है? बहादुरगढ़ में है। ये याद रखिएगा आपने। फार्मा पार्क पचास एकड़ में कहां प्रस्तावित है? करनाल में। <clears throat> याद रखिएगा। करनाल मेडिकल यूनिवर्सिटी जो कहां है? कुटेल में, जिसका नाम बदलकर दीनदयाल उपाध्याय मेडिकल यूनिवर्सिटी कर दिया गया। ये बहुत अच्छे तरीके से याद रखना। जूता नगरी के नाम से किसे जानते हैं? तो आप बताएंगे करनाल को जूता नगरी के नाम से भी जानते हैं। कुल चावल का हरिया कुल चावल जो हरियाणा के अंदर होता है उसका चौदह पॉइंट ग्यारह परसेंट हिस्सा हरियाणा के कौन से जिले के अंदर होता है? करनाल के अंदर होता है। बहुत अच्छे तरीके से। तराइन का पुराना नाम, ये क्वेश्चन आप पहली बार पढ़ रहे होंगे। तराइन का पुराना नाम क्या है? तराइन जो कस्बा है जहां पर तराइन की दो लड़ाइयां लड़ी गई थी, उस तराइन का पुराना नाम है आजमाबाद। तराइन जिसका पुराना नाम यदि पूछा जाए कि तराइन का पूरा पुराना नाम क्या है तो आप बताएंगे आजमाबाद तराइन का पूरा नाम है। एग्रोबेस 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 उपकरण हरियाणा के किस जिले से बनते हैं? एग्रोबेस उपकरण हरियाणा के किस जिले से बनते हैं? तो आप बताएंगे करनाल से। <clears throat> नवाब नवाब नजाकत खां की राजधानी हरियाणा का कौन सा शहर रहा है? नवाब नजाकत खां की राजधानी हरियाणा का कौन सा शहर रहा है? तो आप बताएंगे नजाकत खां की राजधानी करनाल रहा है। हरियाणा का प्रथम ड्राइविंग स्कूल कहां खोला गया है? हरियाणा का प्रथम ड्राइविंग स्कूल कहां खोला गया? तो आप बताएंगे करनाल के अंदर हरियाणा का प्रथम ड्राइविंग स्कूल खोला गया। प्राचीन काल में सर्वाधिक घोड़े हरियाणा के किस जिले में मिलते थे? प्राचीन काल में सर्वाधिक घोड़े हरियाणा के किस जिले में मिलते थे? तो आप बताएंगे करनाल में प्राचीन समय में सबसे ज्यादा घोड़े मिलते थे। प्राचीन समय में सबसे ज्यादा घोड़े तो करनाल में मिलते थे, लेकिन प्यारे बच्चों मिहिर भोज के शासनकाल के दौरान, गुज्जर प्रतिहार वंश के शासक मिहिर भोज के शासनकाल के दौरान घोड़ों के व्यापार का प्रसिद्ध केंद्र पेहुआ हुआ करता था। पेहुआ जो कस्बा है वो कहां पड़ता है? तो आप बताएंगे करनाल सॉरी कुरुक्षेत्र के अंदर पड़ता है। पेहुआ कुरुक्षेत्र के अंदर। बहुत अच्छे तरीके से ये याद रखना है। कुरु राज्य की राजधानी कौन सी हुआ? कुरु राज्य की दूसरी राजधानी कौन सी हुआ करती थी? असंध। कुरु जो राज्य था उसकी पहली राजधानी कौन सा शहर हुआ करता था? कुरुक्षेत्र। और जिसकी दूसरी राजधानी कौन सा शहर हुआ करता था? असंध। कुरु राज्य की पहली राजधानी कुरुक्षेत्र और दूसरी राजधानी असंध हुआ करता था।
सजावटी मछलियों के लिए मत्स्य बीज फार्म कहाँ है? सजावटी जो मछली होती है, आपने देखा होगा कभी कभी घर के अंदर जो पानी वगैरह रखा होता है उसके अंदर कुछ अलग अलग प्रकार की मछली होती है, सजावटी मछली। उनके लिए जो बीज फार्म है वो कहाँ है? करनाल के, और करनाल के सैदपुरा गांव में। याद रखिएगा, बहुत अच्छे तरीके से याद रखना है। राज्य की प्रथम गौशाला वाली जेल कहाँ खोली गई है? करनाल में, याद रखें। और हैफड, हरियाणा के अंदर हैफड का कोल्ड स्टोर कहाँ है? हरियाणा में हैफड का कोल्ड स्टोर कहाँ है? घरोंडा करनाल में। और राज्य की वह जेल जिसमें पहली जेल जिसके अंदर गौशाला खोली गई है, तो आप बताएंगे करनाल। उसके बाद में नाम आता है हरियाणा राज्य का पहला बागवानी विश्वविद्यालय। हरियाणा राज्य का पहला बागवानी विश्वविद्यालय महाराणा प्रताप बागवानी विश्वविद्यालय कहां खोला गया? करनाल के अंदर। कब खोला गया? तो आप बताएंगे अप्रैल दो हज़ार सोलह के अंदर खोला गया। उसके बाद में साथियों नाम आता है गूगल बॉय। गूगल का बॉय के नाम से प्रसिद्ध हरियाणा का कौन बच्चा प्रसिद्ध है? गूगल बॉय के नाम से हरियाणा का कौन सा बच्चा प्रसिद्ध है? तो आप बताएंगे कौटिल्य पंडित। गूगल का तो नाम आपने सुना होगा, गूगल गूगल बॉय के नाम से हरियाणा का कौन सा बच्चा प्रसिद्ध है? तो आप बताएंगे कौटिल्य पंडित। कौटिल्य पंडित, कौटिल्य पंडित जिसका संबंध कौन से गांव से है? तो आप बताएंगे कोहड़ गांव से है। उसके बाद में आपसे पूछे कि nine hole golf course, nine hole golf course Haryana के कौन से जिले के अंदर है? तो आप बता देना करनाल के अंदर है। Old Badshahi bridge, old Badshahi bridge, Kanishka का स्तूप और नूरी दरगाह हरियाणा के कौन से जिले के अंदर है? तो आप बताएंगे करनाल में। पाकिस्तान के पहले प्रधानमंत्री लियाकत अली खान, पाकिस्तान जो उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत से अलग हुआ था उसके पहले प्रधानमंत्री कौन थे? लियाकत अली खान। और उनका संबंध कहां से रहा है? तो आप बताएंगे करनाल से। अनूप लाठर चंद्रावल फिल्म के सह अभिनेता, अनूप लाठर चंद्रावल फिल्म के सह अभिनेता कहां से? करनाल से। पंजाब केसरी के सह संपादक अश्वनी कुमार कहां से हैं? करनाल से, याद रखना आपने। अजमेर सिंह बास्केटबॉल खिलाड़ी कहां से हैं? करनाल से। सुरेंद्र सिंह हॉकी खिलाड़ी कहां से है? करनाल से। तो ये सभी चीजें याद रखना है। कल्पना चावला जो अंतरिक्ष यात्री है, जो उन्नीस सौ छियानवे में पहली बार अंतरिक्ष में गई, दूसरा अंतरिक्ष मिशन दो हज़ार तीन के अंदर था, और वो कल्पना चावला जिनका संबंध करनाल से है। तो प्यारे साथियों आज के लिए इतना ही। यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो आप वादा करें हमारे साथ में कि आप इसको पांच पांच स्टडी ग्रुप में शेयर करेंगे। आप वीडियो को ज्यादा से ज्यादा स्टडी ग्रुप में शेयर करें। ये हमारी मजबूरी है कि आपको बार बार कहना पड़ता है कि वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वरना कहते नहीं। तो आप हमारी मजबूरी को ध्यान में रखते हुए कार्य करें और हमारे साथ में लगातार जुड़े रहें और बेहतरीन तरीके से, जहर तरीके से Haryana gk पढ़ते रहें। तो आज के लिए इतना ही साथियों, बहुत जल्द मिलेंगे, नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे। जय हिंद, जय हरियाणा, धन्यवाद।